यहोशू अध्याय दस और यह भी सुना कि गिबोन के निवासियों ने इसराइलियों से मेल किया और उनके बीच रहने लगे हैं तब वे निपट डर गए क्योंकि गिबोन बड़ा नगर राजनगर के तुल्ल और ए से बड़ा था और उसके सब निवासी शूरविर थे इसलिए यरुश्लिम के अदोनी से देखने हिबुन के लाजया होहाम、 यरमूत के लाजया पिराम, लाकिश के लाजया यापी और एगलुन के लाज़ा दबीर के पास, यह कहला भेजा कि मेरे पास आकर मेरी साहता करो और चलो हम गिबोन को मारे क्योंकि उसने यहोशु और इसरालियों से मेल कर लिया है इसलिए येरुशलेम, हेबिरोन, येरमुत, लाकिश और एगलोन के पाचो एमोरी राजाओं ने अपनी अपनी सारी सेना इकटी करके तब गिबोन के निवासियों ने गिलगाल की चावनी में यहोशु के पास यो कहला भेजा कि अपने दासों की ओर से तु अपना हाथ न हटाना, शिग्र हमारे पास आकर हमें बचा ले और हमारी साहता कर, क्योंकि पहाड पर रहने वाले एमोरीयों के सब राजा हमारे विर गिलगाल से चल पड़ा, और यहोवा ने यहोशु से कहा, उनसे मत डर, क्योंकि मैंने उनको तेरे हाथ में कर दिया है, उनमें से एक पुरुष भी तेरे सामने टिक न सकेगा, तब यहोशु रातो रात गिलगाल से जाकर एकायक उन पर तूट पड़ा, तब यहोवा ने ऐसा किया कि वे इस्राइलियों से घवरा गए, और इस्राइलियों ने गिबोन के पास बड़े मनुश्य सहार किया, और बेथोरों के चड़ाव पर उनका पीछा करके अजिका और मक्यदा तक उनको मारते गए, फिर जब वे इस्राइलियों के सामने से भाग कर बेथोरों क उतराई पर आए तब अजे का पहुचने तक यहवा ने आकाश से बड़े-बड़े पत्थर उन पर बरसाए और वे मर गए जो ओलों से मारे गए उनकी गिंती इस्राइलियों की तरवार से मारे हों से अधीक थी और उस समय अर्थात जिस दिन यहवा ने एमूरियों को इस्राइलियों के वश में कर दिया उस दिन यहोशु ने यहवा से इस्राइलों के देखते इस प्रकार कहा हे सुरिय तू गिबोन पर और हे चंदरमा तू अयालों की तराई के उपर थमा रहा और सुरिय उस समय तक थमा रहा और चंदरमा उस समय तक ठहरा रहा जब तक उस चातियों के लोगों ने अपने शत्रू से पल्टा न लिया क्या यह बात याशार नाम पुस्तक में नहीं लिखी है कि सुरिय आकाश मंडल के बीचों बीच ठहरा रहा और लगभग चार पहर तक न डूबा न तो उससे पहले कोई ऐसा दिन हुआ और न उसके बाद जिसमें यहोगा ने किसी पुरुश की सुनी हो क्योंकि यहोगा तो इस्राइल की ओर से लड़ता था तब यहोशु सारे इस्राइलियों समेत गिलगाल की चावनी को लड़ गया और वे पांचो राजा भाग कर मक्यदा के पास की गुफा में जा चिपे तब यहोशु को यह समाचार मिला कि पांचो राजा मक्यदा के पास की गुफा में पास बैठा दो, परंत तुम मत ठेरो, अपने सत्रों का पीछा करके उन में से जो जो पिछड़ गये हैं, उनको मार डालो, उन्हें अपने अपने नगर में प्रवेश करने का आउसर न दो, क्योंकि तुम्हारे परमिश्वर यहवा ने उनको तुम्हारे हाथ में कर दिया है जब यहोशू और इसरायली उनका सहार करके नाश कर चुके, और उनमें से जो बच गये, सो अपने अपने गड़वाले नगर में घुज गये, तब सब लोग मक्यदा की च्छावनी को यहोशू के पास कुशलक शेम से लवटाए, और इसरायली के विरुद्ध किसी ने जी उन्होंने ऐसा ही किया, और येरुशलेम, हेबरोन, प्रमूर्थ, लाकिश और एगलोन के उन पांचों राजा को गुफा में से उसके पास निकाल ले आए, जब वे उन राजाओं को यहोशू के पास निकाल ले आए, तब यहोशू ने इसरायल के सब पुरुशों को बु गर्दनों पर रखो, और उन्होंने निकटा कर अपने अपने पाव उनकी गर्दनों पर रखे, तब यहोशू ने उनसे कहा, मत डरो, और न तुम्हारा मान कच्चा हो, हियो बांध कर दुरुड़ हो, क्योंकि यहोवा तुम आरे संग, सब शत्रों से जिनसे तुम लड़ निवालों हो, ऐसा ही करेगा, इसके बाद यहोशू ने उनको मार ड़ाला और पाँच रुक्षो पर लटका दिया, और वे सांच तक उन रुक्षो पर लटके रहें, शुर्य डूपते डूपते यहोशू ने आग्या पाकर, लोगों ने उनको रुक्षो पर से उतारके उ और उस गुफा के मुह पर बड़े बड़े पत्थर धर दिये वे आज तक वही धरे हुए है उसी दिन यहोशु ने मक्यदा को ले दिया और उसको तलवार से मारा और उसके राजा को सत्यानाश किया और जितने प्रानी उसमें थे उन सभों में से किसी को जीवीत न छोड़ा और जैसा उसने यरियों के राजा के साथ किया था वैसा ही मक्यदा के राजा से भी किया तब यहोशु सब इस्राइलियों समेथ मक्यदा से चल कर लिबना को गया और लिबना से लड़ा और यहोवा ने उसको भी राजा समेथ इस्राइलियों के हाथ में कर दिया और यहोश और उसके राजा से वैसा ही किया जैसा उसने यरिहो के राजा से किया था फिर यहोशु सब इस्राइलियों समेट लिबना से चल कर लाकिश को गया और उसके विरुद्ध च्छावने डाल कर लढ़ा और यहोशुवा ने लाकिश को इस्राइल के हाथ में कर दिया और दूसरी दिन उस ने उसको जीत लिया और जैसा उसने लिबना के सब प्राणियों को तलवार से भी मारा था वैसा ही उसने लाकिश से भी किया तब गेरेच का राजा हुराम लाकिश की साहता को चढ़ाया और यहोशु ने प्रजा समेत उसको भी ऐसा मारा कि उसके लिए किसी को जीवित न छोड़ा फिर यहोशु ने सब इसरायलियों समेत लाकिश से चढ़ कर एगलोन को गया और उसके विरुद्ध चावनी लड़ा कर युद्ध करने लगा और उसी दिन उन्होंने उसको ले लिया और उसको तलवार से मारा और उसी दिन जैसा उसने लाकिश के सब प्रानियों को वैसा ही उसने एगलोन से भी किया, फिर यहोशू सब इसरायलियों समेत एगलोन से चल कर हेबरोन को गया, और उन्होंने उसे ले लिया, और उसको और उसके राजा और सब गाओं को और उसमें के सप्राणियों को तलवार से मारा, जैसा यहोशू ने एगलोन से किया था, वै किसी को जिवीत न छोड़ा, उसने उसको और उसमें के सब प्राणियों को सत्यानाश कर डाला, तब यहोशु सब इसराइलियों समेत घूमकर दबीर को गया, और उससे लड़ने लगा, और राजा समेत उससे और उसके सब गाओं को ले लिया, और उन्होंने उनको तलवार से गहात किया और जितने प्राणी उसमें थे सबको सत्यानाश कर डाला, किसी को जीवित न छोड़ा, जैसा यहोशुँ ने हेब्रोन और लिब्ना और उसके राजा से किया था, वैसा ही उसने दबिर और उसके राजा से भी किया, इस प्रकार यहोशु ने उस सारे देश को अर् बरन जितने प्रानी थे सबों को सत्यनाश कर डाला। झाल झाल